हेलो एवरीवन, मैं हूं नेमत और आप Nemat Khana पर बने हुए हैं। चलिए आज बनाते हैं Bihari स्टाइल Mutton Handa. बहुत ही ज़बरदस्त ये Mutton बनकर तैयार होता है और ये Curry के साथ बनता है। इसे आप किसी भी तरह के नान के साथ खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगता है। ये शादियों पर इस तरह का गोश्त तैयार किया जाता है। तो मेरे साथ बने रहें और इसके Banane का Tarika देखें। हमने यहाँ पर सात सौ पचास ग्राम Mutton को धोकर और छानकर रख लिया है। ये बिल्कुल फ्रेश Mutton है। तीन सौ ग्राम मोटे टुकड़े में कटा हुआ प्याज है और एक प्याज की बारीक स्लाइसेस को हम बाद में कैरामलाइज करके यूज़ करेंगे। मैं अब खड़े मसाले में यहाँ पर हमने लिया है हाफ टी स्पून ज़ीरा, एक बड़ा टुकड़ा दालचीनी का, दो हमने स्टार अनीस की पत्तियाँ ली हैं, लौंग है, हरी इलायची है, दो तेज़ पत्ता है और दो छोटा टुकड़ा जायफल का है जिसे बाद में कूट कर डालना है। यहीं पर आप हाफ टी स्पून काली मिर्च भी ले लें। ये सारी चीज़ें इकट्ठा कर लें। कुकर को मीडियम फ्लेम पर गरम करें और इसमें सरसों का तेल डालें। सौ ग्राम से कम, लगभग सत्तर अस्सी ग्राम तेल आप इसमें डाल दें। थोड़ा सा गरम होने दें। अब गरम हो चुका है तेल, तो यहाँ पर सारे खड़े मसाले डाल देना है। फ्लेम को धीमा कर दें और यहीं पर हमें गोश्त डालना है। अब इसे तेज फ्लेम पर हमें इतनी देर तक तलना है कि Mutton का बाहरी सिरा जो है वो ब्राउन हो जाए और ये पिंक से वाइट दिखने लगे। अच्छी तरह से दबाकर हमें तलना है। खूब तेज फ्लेम पर इसे तल लेना है। अब पाउडर मसाला निकाल लें। ये बेसिक पाउडर मसाले हैं जो चार होते हैं। धनिया हमने एक टीस्पून भर कर लिया है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून मिर्ची पाउडर, तीखी वाली ये मिर्च है, और चौथाई टीस्पून हमने गरम मसाला इस्तेमाल किया है। नमक हमने हाफ टी स्पून से ज़्यादा लिया है, लगभग थ्री क्वार्टर टी स्पून है। आप अपनी स्वाद के हिसाब से नमक और मिर्च इस्तेमाल करें। अब Mutton हमारा खूब धुआंधार तला जा रहा है। आप देख सकते हैं मैंने तेज़ फ्लेम पर इसे रखा हुआ है, तो ये अच्छी तरह से तला जा चुका है। यहाँ पर यह ध्यान रखें कि इसे स्लो फ्लेम पर कभी ना तले, वरना इससे पानी रिलीज हो जाएगा और उसमें पकते पकते गोश्त आपका उबला हुआ तैयार हो जाएगा। अब जो मसाला हमने निकाल कर रखा था वो इसमें शामिल कर लेना है। साथ में कटा हुआ प्याज डाल देना है।
और यहीं पर हमें एक टेबलस्पून भरकर लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है। यही पेस्ट हमारे mutton को बहुत ही क्रीमी टेक्सचर देगा और इसको अच्छी तरह से चला लेना है। अभी बिल्कुल पानी नहीं डालना है, बल्कि जो नमी इसमें है वो सूख जाए तो अच्छा है। चलिए, तो पाँच छः मिनट तक हमने mutton को बहुत अच्छी तरह से तल लिया है। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल क्रिस्प हो चुका है। अब हमें mutton को गलाना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर हाफ कप पानी डालेंगे। और अगर आप बड़ी क्वांटिटी में mutton बना रहे हैं तो ये पानी डाले बगैर ही गल जाएगा, क्योंकि हमने इसमें कच्चा प्याज इस्तेमाल किया है और mutton कच्चे प्याज की नमी से ही गल जाता है। अब कुकर को कर देना है बंद और इसके गलने का इंतज़ार करना है। हमारे कुकर में mutton पंद्रह मिनट में बहुत अच्छी तरह से गल जाता है। आप अपने कुकर के हिसाब से उसका समय निश्चित करें। अब एक पैन को गरम करें और उस पर एक टेबलस्पून धनिया और चौथाई टीस्पून ज़ीरा डालकर उसे हल्का सा गरम कर लें। चौथाई टीस्पून धनिया डाल लें। अब इसे हल्का सा गरम कर लें, इतना कि ये थोड़ा सा खुशबू देने लगे और इसमें सोंधी सी स्मेल आने लगे। अब इस भुने हुए धनिया और ज़ीरा को खरल में डालकर कूट लें। साथ ही इसमें जायफल भी डाल दें। अगर आपके पास खरल नहीं है तो आप इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, मगर छोटी क्वांटिटी मिक्सी में पीसने में मुश्किल होगी, तो थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल ज़्यादा भून लें ताकि मिक्सी में आप पीस सकें। तो अब ये दरदरा सा पेस्ट तैयार हो गया है। इसे ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है। हम इसका एक टेबलस्पून mutton में इस्तेमाल करने वाले हैं। अब एक दूसरी कढ़ाई लेना है, उसमें एक टेबलस्पून के लगभग मैंने प्योर घी गरम किया है और उसमें एक मीडियम साइज प्याज को हमें ब्राउन कर लेना है। आपने नोटिस किया होगा कि जो भी प्याज हमने डाला है वो गल कर बिल्कुल करी बन चुका है और इसे थोड़ा सा और हम गाढ़ा कर लेते हैं। हो गया है। अब प्याज बहुत अच्छी तरह से ब्राउन हो चुका है, तो यहीं पर हम mutton डाल देंगे।
अब आप इसे देख सकते हैं कि ये किस तरह का गोश्त तैयार होने वाला है। और इसी जगह हम वो मसाला डालेंगे जो कि हमने भुना हुआ मसाला तैयार किया था। इस डिश को हम लोकल ज़बान में Handa स्टाइल mutton कहते हैं। बहुत ही मज़ेदार बनता है और इसके टेस्ट का क्या कहना, बहुत ही सोंधा बनता है। बहुत सी जगहों पर इस तरीके से mutton बनाई जाती है। तो आप हमें कमेंट करके कहें कि इस तरह से जो mutton आपके यहाँ बनता है उसे क्या कहते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हमारा mutton Handa बनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए, ये कितना करी वाला है, बहुत ही मज़ेदार लगता है। आप इसे बना कर देखें और अगर पसंद आए तो अपने कमेंट्स हमारे साथ शेयर करें। उम्मीद है आज की Recipe को आपने बहुत बहुत इंजॉय किया होगा। तो हमें इजाज़त दें। Thank you for watching my video. Bye bye.